अब स्टडी करते हैं homogeneous isotropic medium अभी homogeneous isotropic medium कौन सा मीडियम होता है? When the elastic coefficient C I G K L in the generalized Hooke law are constant throughout the medium. मतलब जो ये सी आई जी के एल होते हैं, जो इलास्टिक कोफिशिएंट होते हैं, ये कांस्टेंट रहे पूरे मीडियम में थ्रू आउट द मीडियम ये कांस्टेंट रहे, ये इंडिपेंडेंट हो they are independent of orientation of coordinate axis और इंडिपेंडेंट हो किसके कोऑर्डिनेट एक्सिस के ओरिएंटेशन पे तो मीडियम को हम क्या कह देंगे homogeneous isotropic medium तो एक मीडियम homogeneous isotropic medium कब होगा? जब सी आई जे के एल जो जन इलास्टिक कोफिशिएंट्स हैं, वो हमारे कांस्टेंट हो throughout the medium and they are independent वो इंडिपेंडेंट हो ओरिएंटेशन ऑफ कोऑर्डिनेट एक्सिस के तो मीडियम जो है मेरा homogeneous isotropic medium कहलाएगा। इसमें क्या होएगा? इन पर्टिकुलरली हर plane plane of elastic symmetry और हर एक्सिस एक्सिस ऑफ सिमेट्री होगी, ठीक है? इसमें अब देखो, हमें क्या करना है? हमने पहले क्या किया था? हमने ट्रांसवर्सली isotropic पढ़ा था, वो क्या था? ऑर्थोट्रोपिक मटेरियल था और उसमें सिमेट्री थी अबाउट एक्स थ्री एक्सिस है ना? अब क्योंकि homogeneous isotropic medium की हर एक्सिस के अबाउट सिमेट्री होती है तो हम वही लेके चलेंगे ट्रांसवर्सली isotropic जिसमें एक्स थ्री एक्सिस सिमेट्री थी। अब इन एडिशनल टू दैट हम एक्स वन एक्सिस पे भी इलास्टिक सिमेट्री ले लेंगे, ठीक है? तो वो हमें पता है कि अगर दो एक्सिस के अबाउट इलास्टिक सिमेट्री है तो थर्ड पे तो होगी ही होगी, है ना? तो एक्स थ्री एक्सिस पे है और एक्स वन पे ले लेंगे तो हर एक्सिस पे इलास्टिक सिमेट्री हो जाएगी। तो हम रिजल्ट पहले वाला यूज़ करेंगे ट्रांसवर्सली isotropic, वरना हमें दो केस नहीं बनाने पड़ेंगे, क्योंकि एक में हम कहें अबाउट एक्स थ्री सिमेट्री है, फिर एक्स वन सिमेट्री है, तो इससे अच्छा हम एक्स थ्री एक्सिस वाला रिजल्ट ले लेते हैं। ट्रांसवर्सली isotropic में एक्स थ्री एक्सिस के अबाउट इलास्टिक सिमेट्री थी और फिर हम एक्स वन के अबाउट ले लेंगे इलास्टिक सिमेट्री, ठीक है? तो देखो इसमें क्या है, हमने एक्स थ्री एक्सिस वाले ले ली थी, इसमें हम क्या करेंगे, हम लेंगे एक्स वन एक्सिस को तो हम फिक्स ले लेंगे और बाकी दो को 90 डिग्री के अबाउट रोटेट करेंगे। उसमें क्या किया था, उसमें हमने एक्स थ्री एक्सिस को तो फिक्स्ड किया था और बाकी एक्स वन एक्स टू को हमने रोटेट किया था थ्रू 90 डिग्री, है ना? इसमें हम एक्स वन को फिक्स रखेंगे, बाकी दो एक्सिस को 90 डिग्री से रोटेट करेंगे। देखो इसमें क्या किया हमने, इसमें हमने एक्स वन डैश ले लिया एक्स वन के बराबर, है ना? X two dash x three और x three dash minus x three x two. तो देखो एक्स वन जो है वो तो हमने कॉन्स्टेंट ले ली, वो वाली एक्सिस तो हमने फिक्स्ड रख दी और बाकी दो को रोटेट कर दिया थ्रू 90 डिग्री। तो एक्स टू डैश तो होगी एक्स थ्री और एक्स थ्री डैश होगी मेरी माइनस एक्स टू। फिर मेरे डायरेक्शन को साइन देख लो, ये डायरेक्शन को साइन वाली टेबल बन जाएगी, ठीक है? ये टेबल हो जाएगी। फिर वही द सेम मेथड हम टोर डैश अल्फा बीटा निकालेंगे और ई डैश अल्फा बीटा निकालेंगे। उसका फॉर्मूला ट्रांसफॉर्मेशन रूल से क्या था, alpha alpha I alpha beta j tau i j, वही बार बार हम जो अभी तक जो हमने सारा यूज़ किया था वही हम यूज़ कर, तो हम इसमें क्या करेंगे, वही tau one dash tau two dash tau three dash tau four dash tau five dash सब निकाल लेंगे, ठीक है? तो ये सारी मेरी वैल्यू आ जाएगी। यूँ ही हम वही जो अभी तक जितने भी मेथड यूज़ करे थे उनसे ही हम ई वन डैश निकाल लेंगे, टू डैश निकाल लेंगे, three dash, E four dash, E five dash और ई सिक्स डैश निकाल लेंगे।
अब मैं क्या करूँगी, मैं जनरलाइज हुक लूँगी कौन सा, जो मैंने ट्रांसवर्सली isotropic medium मेरा निकला था, ठीक है, वो वाला वहाँ से यूज़ करूँगी उसका रिजल्ट। तो देखो ये आएगा, ये क्यों आया है, क्योंकि ये इसलिए आया क्योंकि मेरा ट्रांसवर्सली isotropic वाले में ये निकला था। देखो आप पहले रिजल्ट देखो, पहले वाला ट्रांसवर्सली isotropic वाला ये आया था मेरा ट्रांसवर्सली isotropic वाले में। यहाँ से मैंने tau one, tau two, tau three, tau four, tau five, tau six मैं निकाल लूँगी। टोर वन क्या आएगी, C one one E one plus C one two E two plus C one three E three आएगा, है ना। U tau two, U tau three, tau four, tau five, tau six मैं सारे के सारे निकाल लूँगी। ट्रांसवर्सली isotropic वाला केस यूज़ किया मैंने, ठीक है, ये मैंने कर लिया। फिर वही मेथड यूज़ करेंगे हम, न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम वाले करते थे ना, फिर न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम में हम tau one dash, tau two dash ये सारा लिख लिया। फिर जो वैल्यू अभी मेरी आई थी ना टोर वन डैश की, टोर टू डैश की, टोर थ्री डैश की, वो सारी मैं पुट कर दूँगी यहाँ पे, ठीक है, ये आ जाएंगे देखो। फिर ये सारा रिजल्ट यहाँ तक आ जाएगा मेरा, ठीक है। यहाँ तक आने के बाद फिर मुझे कंपेयरिंग ही करनी है। देखो सिक्स इक्वेशन में टोर वन की जो वैल्यू आई है इसमें देखो, इसमें ऊपर फोर ए में भी मेरा टोर वन था, तो सिक्स ए और फोर बी को मैं कंपेयर कर लूँगी। ई वन का यहाँ से ई वन का कॉफिशिएंट देखो ये सारे कंपेयर करूँगी तो ये तो सेम ही है, ई वन का इसमें भी सी वन वन है और इसमें भी सी वन वन है, है ना, ये सारे तो सेम है। अगला सिक्स बी में देखो, सिक्स बी में टोर थ्री की वैल्यू देखो, इसमें भी सारा सेम ही है। आप देखो डिफरेंस कौन से में आ रहा है, डिफरेंस आ रहा है मेरा सिक्स टोर सिक्स की वैल्यू देखो, हाँ टोर सिक्स की इसमें क्या है one by two C one one minus C one two E six, इसमें टोर सिक्स की वैल्यू क्या है, इसमें टोर सिक्स की वैल्यू है C four four E six, तो कंपेयर कर दो। ऐसे बाकी सारे और कंपेयर करोगे, कंपेयर कर करके मेरे कॉन्स्टेंट और रिड्यूस हो जाएंगे, कुछ सेम आ जाएंगे, कुछ की वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। ये सारे करते करते हमारे ऐसे रिड्यूस हो जाएंगे। फिर उसके बाद हम वही इसमें बनाते हैं ना, ये इक्वेशन बनाएंगे ऐसे, तो जो homogeneous isotropic material था उसमें ये इक्वेशन मेरी ऐसे बन जाएगी। जो कांस्टेंट की वैल्यू आई थी, क्योंकि मेरी क्या आई थी C one one, C two two, C three three सारे बराबर आ गए, मतलब वही वो हमने सारे सेम कर दिए, जो भी मेरी आता गया रिजल्ट वो मैंने सारा इनमें पुट कर दिया, ठीक है, ये आ गया। इसके बाद मैं क्या करूँगी, देखो homo there are only two constant. अब क्या है इसमें आप देख रहे हो कांस्टेंट तो दो ही है, देखो या तो मेरा सी वन वन है या मेरा सी वन टू, इससे अलग इस पूरे में कोई कांस्टेंट है नहीं है ना। तो मैं क्या करती हूँ, मैं सी वन टू को लैम्डा रख देती हूँ। क्यों किया मैंने ऐसा, ताकि मैं क्या करूँ कि दो कांस्टेंट की फॉर्म में देखो मैं निकाल रही हूँ, देखो कैसे सी वन टू को मैंने लैम्डा रख दिया, ठीक है, ठीक है, ये हो गया था, सी वन टू को मैंने लैम्डा रख दिया और जो मेरा सी फोर फोर था यहाँ पे देखो वन बाई टू सी, तो हमने क्या किया उसमें जैसे हमने सी वन टू को तो लैम्डा रख दिया, फिर मेरा सी फोर फोर था one by two C one one minus C one two, इसको मैंने म्यू ले लिया, ठीक है, जहाँ मेरे लैम्डा और म्यू क्या है लैम्स कॉन्स्टेंट कहलाते हैं। तो देखो यहाँ से C one one minus C one two क्या हो जाएगा, टू उस साइड मल्टीप्लाई में टू म्यू हो गया, ठीक है। सी वन वन क्या आ गया मेरा, C one two plus two mu.
और सी वन टू क्या है मेरा? <clears throat> सी वन टू है मेरा लैमडा तो लैमडा प्लस टू म्यू हो गया, ठीक है? सी वन वन की वैल्यू आ गई ये। तो इन सब में पुट करते जाओ सी वन वन की वैल्यू और सी वन टू की वैल्यू क्योंकि ये लैमडा और म्यू की फॉर्म में आ गई, जहाँ लैमडा और म्यू मेरे क्या है लैम्स कॉन्स्टेंट है, ठीक है? फिर मैं ये सारे पुट कर दूँगी तो ये lambda plus two u lambda plus two mu u ये सारा हो जाएगा म्यू लैमडा लैमडा ये सारे आ जाएँगे, ये ऐसे आ जाएँगे, ठीक है? फिर मैं क्या करूँगी टोर वन को खोल लेती हूँ। टोर वन की क्या आएगी? Tau one is equal to lambda plus two mu E one यहाँ से E one plus lambda E two और प्लस लैमडा ई थ्री ठीक है? यहाँ से ई थ्री आ गया। ये हो गया। Tau one one is equal to अच्छा ये वही है कि हमने डबल सम्स हटा दिया। भाई, पहले डबल सम्स हटाया था, अब डबल सम लगा लेते हैं। Tau one one is equal lambda plus two mu E one की जगह ई वन वन रख दो plus lambda E two two plus lambda E three three tau two two की वैल्यू निकाल लो। ये भी ऐसे आ जाएगी lambda E one plus lambda plus two mu E two plus lambda E three double sums लगा दिए, वो होता है वैसे लगा के ये सारा कर दिया। टोर टू थ्री क्या है? टोर फोर क्या होता है? टोर फोर होता है टोर टू थ्री तो टोर टू थ्री की वैल्यू कितनी है? टोर टू थ्री की वैल्यू है म्यू म्यू इंटू देखो ये ज़ीरो टू ज़ीरो ये plus zero into this zero plus zero into this zero plus mu into E four और ई फोर मेरा क्या था? ई फोर था मेरा two into two E two three ठीक है? और यहाँ पे मेरा टोर फोर क्या था? टोर फोर था मेरा टू टू नहीं था, टोर टू थ्री, ठीक है? ये टू था, यहाँ पे टू आता है मल्टीप्लाई में, यहाँ पे सिंपल टोर टू थ्री था, ठीक है? तो टोर टू थ्री की वैल्यू मेरी आई mu two E two three तो two mu E two three is equal to tau two three, ठीक है? ऐसे ही मैं मेरे ये टोर फाइव क्या होता है? टोर वन थ्री होता है, टोर सिक्स क्या होता है? टोर वन टू होता है, ई फाइव क्या होता है? Two E two three two E one three होएगा, ये टू ई वन थ्री होता है है ना? ये स्टार्टिंग में हटा हटा के मेरे को सिर्फ आसानी के लिए किया था मैंने कि थोड़ा आसान हो जाए, डबल सम्स हटा दिए थे हमने, फिर सिंपल लिख दिया था, ठीक है? तो बस ये उसके लिए लिखा था मैंने। ये क्या था? टू ई वन टू था, तो ये सॉल्व करके ये चीज़ आ गई। तो ये देखो, अब जनरलाइज मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ? Tau I J is equal to lambda delta I J E K K, ठीक है, plus two mu E I J. ये कैसे लिखा है? ये ऐसे लिखा है, देखो जैसे आपको ये लिखना है, ये वाली इक्वेशन, ठीक है। अब lambda delta I J E K K है तो इसका मतलब क्या होगा, जैसे आई और जे की वैल्यू वन वन हुई जैसे, ठीक है, तो अगर आई और जे सेम है तो मेरा delta I J one one हो जाएगा, वरना क्या हो जाएगा, डेल्टा आई जे अगर अलग अलग है तो जीरो हो जाएगा। तो चलो when I is equal to one और J is equal to one तो delta I J one one हो गया, ई के की वैल्यू ई वन, ठीक है, तो इसलिए क्या हो गया, ये लैमडा ई वन हो गया, तो लैमडा ई वन प्लस फिर आई जे की वैल्यू टू टू रख दो, के बी टू, तो ये होगा लैमडा ई टू, ये लैमडा ई टू रहा, प्लस फिर delta I J is equal to when I J is equal to three three कर दो तो ये वन आ गया, तो लैमडा ई थ्री, ठीक है। अगर डिफरेंट होगा जैसे I one हो जे टू हो वन टू हो तो, तो ये जीरो ही हो जाएगी ना term, plus two mu E one, I J जब जैसे मैंने वन रखा जब, तो क्योंकि यहाँ पे टोर वन की वैल्यू निकाल रही हूँ ना मैं, तो टू म्यू ई वन, तो ये रहा टू म्यू ई वन, है ना। तो इसको मैं जनरलाइज फॉर्म में ऐसे लिख सकती हूँ, tau I J is equal to lambda delta I J E K K plus two mu E I J, okay.
अब देखो तो ये क्या हो गया मेरा? ये हो गया generalised Hooke law for isotropic medium in term of strain और stress strain relationship for isotropic homogeneous elastic medium ठीक है? In term of two constant lambda and mu क्योंकि लैम्डा और म्यू दो ही कांस्टेंट है ना इसमें तो ये जनरलाइज्ड हुक लॉ कहलाएगा मेरा होमोजेनस मीडियम का, ठीक है? These are nine equation but ये जो होती है ना, ये वाली इक्वेशन ये नाइन इक्वेशन होती है बट बिकॉज़ ऑफ़ सिमेट्री ये सिक्स इक्वेशन में कन्वर्ट हो जाती है। यहाँ पे आपका ये खत्म होता है।